हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? होप सो कि सब लोग अच्छे होंगे, सबकी पढ़ाई अच्छे से चल रही होगी। बच्चों ये जो नया वीडियो है अपना, इसमें हम लोग बात करेंगे number of positive integral solution का। ये पीएनसी का ही एक पार्ट है, पीएनसी मतलब परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन। उसमें जो Multinomial Theorem आता है टॉपिक, उसी के अंदर ये एक स्टैंडर्ड टाइप का क्वेश्चन है जो इस पे हमेशा आते रहता है। तो बच्चा ये तो एक इक्वेशन लिखा हुआ है जिसमें x1, x2, x3, xr ये सारा वेरिएबल है और इन सब का सम आपका n के बराबर होना चाहिए। और number of positive integral solution, positive समझ रहे हो ना कि मतलब जो x1 की वैल्यू है वो आपका क्या क्या हो सकता है, या तो मिनिमम जो x1 की वैल्यू होगी बच्चा वो 1 होगा, क्योंकि पॉजिटिव होना चाहिए तो x1 की वैल्यू 1 होगा। फिर अगला क्या होगा, 2 हो सकता है, क्यों? क्योंकि इंटीग्रल सॉल्यूशन की बात की है, तो जो x1 की वैल्यू होगी या तो 1 होगा या 2 होगा या 3 होगा, चलता जाएगा इस तरह से। x2 के साथ भी वही चीजें हैं कि x2 की भी जो मिनिमम वैल्यू होगी वो 1 होगी, फिर 2 3 इस तरह से चलता जाएगा। ठीक है, तो ये जो इक्वेशन बनेगा आपका, और इस इक्वेशन में अगर आपको बोला जाए पॉजिटिव इंटीग्रल सॉल्यूशन, तो इसकी जो वैल्यू होती है बच्चों that is n minus one C R minus one, ये इसकी वैल्यू होती है। मतलब इस पे अगर आपको कोई एग्जांपल दिया जाए तो उसको आप बहुत सिंपल तरीके से कर सकते हो। मान लीजिए एक क्वेश्चन दे दिया कि x plus y plus z plus w is equal to thirty, और इसका बोला जाए पॉजिटिव इंटीग्रल सॉल्यूशन लिखने की। ठीक है, तो पॉजिटिव इंटीग्रल सॉल्यूशन की वैल्यू क्या आएगी, जो भी यहाँ पे चीज़ है उसमें से एक कम कर दीजिए, c, वेरिएबल कितना है, 4 वेरिएबल है, उसमें से एक कम कर दीजिए, दिस इज 29 सी 3, ये आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर है चीजें? अब है तो बहुत सिंपल, फॉर्मूला तो डायरेक्ट अप्लाई कर देंगे अपन, फॉर्मूला अप्लाई करने में ऐसा क्या है। ठीक है, ये याद रखना है बस आपको, बस आपको याद रहना चाहिए। ये इसका आंसर हो गया, इसका प्रूफ अपन अभी देख लेंगे। ठीक है, यहाँ पे जो भी चीज होगी उसमें से ऊपर एक कम कर दीजिए और जितने वेरिएबल है उतने वेरिएबल में से एक कम करके नीचे चिपका दीजिए। ठीक है, अब देखो प्रूफ कैसे करेंगे। तो अपन ना बच्चा इस मेथड से प्रूफ करने वाले हैं, तो आप दोनों मेथड को अच्छे से समझिए ताकि आपको ना और लॉजिक इंप्रूव होगा पीएनसी में, आप चीजों को और समझ पाओगे। ठीक है, चलो तो पहला मेथड जो है उसको देखते हैं। आप ऐसा सोचो कि आपके पास n आइडेंटिकल ऑब्जेक्ट है और उस n आइडेंटिकल ऑब्जेक्ट को आपको r लोगों में बांटना है। ठीक है, कैसे बांटना है? इस तरह से बांटना है सच दैट कि कम से कम एक ऑब्जेक्ट तो इसको मिलना ही मिलना है। एक ऑब्जेक्ट अगर इसको मिलेगा तो इसकी वैल्यू 1 आ गई, इसको भी एक ऑब्जेक्ट मिलना ही मिलना है, मतलब सबको एक ऑब्जेक्ट तो मिलना ही मिलना है, जो भी बीच में वेरिएबल है सबको एक ऑब्जेक्ट तो मिलेगा ही मिलेगा। ऐसा नहीं होगा कि तुमने n आइडेंटिकल ऑब्जेक्ट बांटा आर लोगों में और उसमें किसी एक बंदा का नाम है राम, या श्याम, राम को कोई ऑब्जेक्ट नहीं मिला, ये वैलिड नहीं है, क्योंकि राम को अगर कोई ऑब्जेक्ट नहीं मिला तो इट मीन्स उसकी वैल्यू जीरो हो गई, दैट इज नॉट अलाउड, क्योंकि मिनिमम कितनी वैल्यू होनी चाहिए, वन तो होनी ही चाहिए। तो, तो डिस्ट्रीब्यूशन का तरीका क्या है कि एन आइडेंटिकल ऑब्जेक्ट को आप आर लोगों में बांटो सच दैट कि हर एक बंदे को कम से कम एक ऑब्जेक्ट जरूर मिले। तो मैं यही लाइन लिख रहा हूं, आप उसको कॉपी में जरूर नोट कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये जो स्टेटमेंट लिखा है बच्चों मैंने, ये आपको नोट करना है, distribution of n identical object, ये एन आइडेंटिकल ऑब्जेक्ट है, इसको आर लोगों में बांटो सच दैट कि हर एक बंदे को कम से कम एक ऑब्जेक्ट जरूर मिले। ये कंसेप्ट हो गया। अब इसको अपन पीएनसी में कन्वर्ट कैसे करेंगे, ये चीज देखिए। देखिए अब लिखने का क्या तरीका है कि आपके पास तो एन आइडेंटिकल ऑब्जेक्ट है, पहले उसमें से आर ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट कर लो। एन आइडेंटिकल ऑब्जेक्ट में से पहले आर ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करोगे, तो सेलेक्ट करने का क्या तरीका होगा, एक तरीका, यहाँ पे एनसीआर मत बोल देना, जब एन डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट होगा उसमें से आर ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करने का तरीका एनसीआर होता है। अगर आपके पास एन आइडेंटिकल ऑब्जेक्ट है उसमें से आर ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करना है तो सेलेक्ट करने का एक ही तरीका होता है, ठीक है। अब आपके पास आर ऑब्जेक्ट आ गए, उस आर ऑब्जेक्ट को क्या करोगे, आर लोगों में बांट दोगे। कैसे बांटोगे, सच दैट कि सबको एक एक ऑब्जेक्ट मिल जाए। अब आप कॉमन सेंस लगाओ कि आपके पास तीन एप्पल है, एग्जैक्टली सेम एप्पल है, ठीक है, और तीन लोगों में बांटना है, राम श्याम घनश्याम, सच दैट कि सबको एक एक एप्पल मिले। तो क्या तरीका है बच्चा, एक ही तो तरीका है कि आप एक एप्पल राम को दो, एक श्याम को दो और एक घनश्याम को दे दो। तो वैसे ही एक ही वेज होगा। उसी तरीके से आपके पास आर आइडेंटिकल ऑब्जेक्ट है, आर लोगों में बांटना है, सबको एक एक मिले, तो बांटने का कितना तरीका होगा, एक तरीका। अब ऑब्जेक्ट कितने बचे आपके पास, N minus R. R object का तो आपने काम कर दिया, ऑब्जेक्ट कितने बचे, N minus R. N minus R object को अब आर लोगों में बांटो। कैसे बांटोगे, अब आपको जैसे मन कर रहा है वैसे बांटो। तो ये डिस्ट्रीब्यूशन का अपना Multinomial Theorem में आपको ये कंसेप्ट बताया गया है, ये मैंने लास्ट के वीडियोस में कवर भी किया है, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है, तो आप वहां से उस वीडियो को देख भी सकते हो। अब क्या बोला मैंने, आपके पास n minus r identical object बचे, उसको आप आर लोगों में बांटो सच दैट किस बंदे को कितना ऑब्जेक्ट मिल रहा है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो बांटने का तरीका क्या होता है, जितने ऑब्जेक्ट है उसको यहां चिपकाइए, जितने में बांटना है एक सी, अगर आप देखो तो ये तो हो गया, ऊपर क्या बना बच्चा, n minus one C R minus one, ये आपका प्रूफ हो गया फर्स्ट मेथड से। अब सेकंड मेथड देखो, सेकंड मेथड भी काफी लॉजिकल मेथड है, ठीक है, ये भी बहुत काम आता है। इसको देखिए, इस इक्वेशन के पॉजिटिव इंटीग्रल सॉल्यूशन की अपन बात करने वाले हैं, ठीक है। पॉजिटिव इंटीग्रल सॉल्यूशन मतलब बच्चा आपको मैंने पहले ही बोला है कि x1 की जो मिनिमम वैल्यू होगी वो वन होगी, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ x1 x2 के साथ भी वही कहानी है, x2 भी ग्रेटर देन इक्वल टू वन है, x3 के साथ भी यही कहानी है, ग्रेटर देन इक्वल टू वन है, ये चलता जाएगा। पास xr है बच्चा, इसके पास वही कहानी है। तो जो x1 है that is greater than equal to one, इसका मतलब x1 की वैल्यू 1.1 हो जाएगी? नहीं, x1 integer भी है तो मतलब x1 की वैल्यू मिनिमम क्या होगी 1, उसके बाद अगला क्या होगा बच्चा 2, उसके बाद 3, ये वैल्यूज है। अब आप देखो इस चीज को कैसे काम करोगे, तो आपने इसको लिख दीजिए x1 minus one, ठीक है। देखो अब, अब लेट कर सकते हैं यहाँ x1 minus one is equal to T one, तो x1 की value T one T one plus जहां इक्वल टू जीरो। क्लियर है चीजें, ठीक है। अब देखो, अब जहां x1 है ना वहां पे अपन क्या लिख सकते हैं T one plus one. Similarly आप x2 के लिए भी ये काम कर सकते हो, x2 minus one कर सकते हैं ना ये चीज अपन। सेम चीज x2 के लिए, सेम यही सेम चीज अगर रिपीट करें अपन x2 के लिए, तो देखो तो यहां से आप x2 minus one को मान लो t2, x2 minus one is equal to T two, x two की वैल्यू क्या आ गई बच्चा, this is T two plus one, और क्या होगी ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो। ये भी चीजें सिमिलरली x3 के लिए सबके लिए कर सकते हैं, तो मैं सबके लिए एक आ, नहीं कर रहा, अपन यूज कर लेंगे। अब x1 के बदले बच्चा ना कन्वर्ट करते हैं t1 plus one, तो इक्वेशन क्या हो गई t1 प्लस वन भी आएगा, उसको नहीं लिख रहा हूं मैं। x2 के बदले t2 प्लस वन, x3 के बदले t3 प्लस वन, ये चलता जाएगा। लास्ट में xr के बदले क्या आएगा t प्लस वन, लिख दो। कुछ वन प्लस वन करके ये कितनी बार वन आएगा, आर बार आएगा, और ये आर को राइट साइड में ले जाइए तो this is n minus r. Clear है चीजें। अब ये n minus r identical object हुआ, इसको आप आर लोगों में बांटो। अब t1 की वैल्यू क्या है यहाँ पे अगर देखो तो t1 is greater than equal to zero, t2 is also greater than equal to zero. अब आपका क्वेश्चन बना कि now distribution of n minus r identical object कितने लोगों में, आर लोगों में, सच दैट किसको कितना ऑब्जेक्ट मिला कोई फर्क नहीं पड़ता है। यही आपका Multinomial Theorem है। या फिर आप इसको, इस चीज को, इस इक्वेशन को आप ऐसे सोचो कि now this is number of non negative integral solution. तो इसको कैसे लिखते हैं, एन माइनस आर ऑब्जेक्ट है कितने लोगों में, आर लोगों में, तो ऊपर भी कर दिए आर माइनस।
minus C R minus, ये आपका दोनों तरीके से प्रूफ हो गया इस मेथड का। तो कभी भी आपके पास क्वेश्चन आता है कि बेटा फाइंड करो number of positive integral solution, उसको आप निकाल सकते हो बाय यूजिंग दिस फॉर्मूला। इसके पीछे के भी के वीडियो मैंने number of non negative integral solution की बात किया था। उसके पीछे के एक वीडियो मैंने पूरा Multinomial Theorem एक्सप्लेन किया था कि Distribution Of Identical Object का मतलब क्या होता है, ठीक है। तो आपको सजेस्ट यही किया जा रहा है कि आप तीनों वीडियो सीक्वेंस में देखो तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। तीनों वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। तो बच्चों मैं वीडियो यहाँ पे ख़त्म कर रहा हूँ। उम्मीद है कि आपको ये सारी चीज़ें समझ में आया होगा। If you feel it useful then please like the video, subscribe the channel and hit the bell icon for instant notification. Thank you very much.